मित्रों, साथियों, मैं आपके समक्ष केवल ये कहने को उपस्तित हुआ हूँ कि बहुत सारे टेलेविजन चैनल, बहुत सारी फेक न्यूस चला रहे हैं बहुत सारे फेक कार्ट दिखा रहे हैं बहुत सारी मिठ्या और जूठी तित्या घोशित कर रहे हैं इन में कोई सच्चाई नहीं, शिरी मलिक आप आजाएए मेरी जगे आप बाइट देजिए, आप पूरी कर लिए पर सब्सक्राइब करें, तो किर्पया करके जूठी खबरों और भाजप्पा की अफ़वाओं पर विश्वास मत करें, शिरी मलिकार जुन खडगे जी, जिनको कॉंग्रेस विदायक दल ने सरव सम्मती से ये अक्तियार दिया है कि वो कॉंग्रेस का अगला विदायक दल का नेता एंड कॉंसिक्वेंटली मुख्यमंत्री गोशित करें, वो बाकाइदा संपूरन चर्चा कर रहे हैं, हमारे उपर मोदी जी 10-10-15-15 दिन में निर्णे करते हैं, मलिकार जुन खडगे जी दो दिन से डेलिबरेशन कर रहे हैं, हो सकता है आज, हो सकता है कल तक हम आपको ये निर्णे बता देंगे, इसलिए जल्दी मत करिए, विचलित मत हो ये, अपने दर्षकों और पाठकों को जूठी खबरे मत दिखाईए, कॉंग्रेस पार्टी की अगली कॉंग्रेस की सरकार करनाटक में, साड़े 6 करोड कंणडिगाओं के लिए काम करने के लिए प्रतिवद है, हम कॉंग्रेस की 5 गैरेंटियां, मंत्री मंडल की पहली बैठक में, जैसा राहूल गांधी जी और जैसा खडगे साब ने कहा, उन्हें लागू करके दिखाएंगे, भारतिये जनता पार्टी अपनी करारी हार से बोखलाई हुई है, विचलित है, और इसलिए वो जूठा प्रकेंटा और प्रपंच टेलिवीजन के माध्यम से और उनका सोशल मीडिया अजीबों गरीब खबरें चलवा रहा है, उन पर विश्वास मत कीजिए, हम कॉंग्रेस ब्रैंड करनाटका का पुनर निर्मान करेंगे, हम एक काबिल सरकार करनाटका को देंगे, एक ट्रांस्पेरेंट, अकाउंटेबल और इमांदार सरकार करनाटक को देंगे, 40% कमिशन का अंत करेंगे, और यह सुनिश्यत करेंगे, कि हम हर कन्नडिगा के लिए, 6.5 करोड कन्नडिगा हमारे भाई और बेहन, हमारी इकलोती प्रात मिक्ता हैं, और हम उन सब के लिए काम करेंगे.